Halo dosto, आज की इस वीडियो में एक छोटा सा 3000 mAh का एक पोर्टेबल powerbank बनाने वाला हूं, जो कि बहुत ही छोटा होगा और आप भी बिल्कुल आसानी से इसे अपने घर पे बना सकते हो और इसका कनेक्शन भी बिल्कुल आसान है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं किस तरह से आप इसे बना सकते हो। तो इसकी बॉडी बनाने के लिए यहाँ मैंने जो हमारे घर में वाटर सप्लाई के लिए पाइप यूज होता है वो ले लिया है, क्योंकि जो बैटरी मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ वो इस होल में बिल्कुल फिट आ रही है। और यहाँ पर मैं एक छोटा सा 3000 mAh का powerbank बना रहा हूँ। आप बड़ा भी बना सकते हो ज़्यादा बैटरी लगाकर। तो इसका हमें 9.5 सेंटीमीटर का एक टुकड़ा कट कर लेना है, जिसमें कि एक बैटरी बिल्कुल फिट आ जाए। तो यहाँ पर मैंने एक टुकड़ा कट कर लिया। अब जो टुकड़ा हमने कट किया इसको दोनों ओर से पैक करने के लिए हमें इसका एंड कैप बनाना है। तो इसके एंड कैप बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक फ्लैट सीट ले लिया पीवीसी पाइप का। आप किसी भी पीवीसी पाइप को हीट करके फ्लैट कर सकते हो और इस तरह का सीट बना सकते हो। अब हमें इस पर इसको रख कर दो राउंड टुकड़े कट कर लेने हैं। तो मैं पहले मार्क कर देता हूँ, फिर दो टुकड़े कट करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ कुछ इस तरह से जो हमने पीवीसी पाइप लिया था उसके दोनों ओर का एंड कैप हमने कट कर लिया है और ये बिल्कुल फिनिशिंग के साथ मैंने इसको कट किया। तो मैंने powerbank की बॉडी बनाने के लिए सारे पीवीसी पाइप टुकड़े को तो कट कर लिया है। अब हम इसकी पावर की बात करते हैं कि इसमें हम कौन सा बैटरी यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पर मेरे पास दो तरह की बैटरी है, दोनों लिथियम आयन बैटरी है, लेकिन जो एक है वो 1200 mAh का और जो दूसरा है वो 3000 mAh का है और दोनों 3.7 वोल्ट के है। तो आप जो बैटरी चाहे वो यूज कर सकते हो। अगर कम पावर के आप यूज करते हो तो आपका जो powerbank होगा बहुत कम पावरफुल बनेगा और बहुत कम फ़ोन चार्ज कर पाएगा। लेकिन आप एक ही बैटरी ज़्यादा पावर का यूज करते हो तो छोटे से जगह में आपको ज़्यादा पावर मिलती है, जिससे कि आपका मोबाइल फुल भी चार्ज कर सकते हो। तो आप अगर कम पावर की बैटरी यूज करते हो तो उसकी जगह पर दो बैटरी भी यूज कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर मैं इस 3000 mAh वाले बैटरी का यूज करने वाला हूँ। तो अब हमें इसको चार्ज करने के लिए और फिर इससे फ़ोन चार्ज करने के लिए एक powerbank module चाहिए। तो यहाँ पर मैंने एक single circuit power bank module ले लिया है और ये जो powerbank module है इसमें हमें किसी भी एक्स्ट्रा चीज़ को लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इससे डायरेक्ट हमें बैटरी को कनेक्ट कर देना और powerbank सर्किट तैयार हो जाएगा। और इसमें हमें दो इंडिकेटर देखने को मिलते हैं। एक इंडिकेटर जब हम इसे चार्ज में लगाते हैं तो उसके लिए ये वर्क करता है और दूसरा इंडिकेटर इसके powerbank सिस्टम के लिए वर्क करता है। और जो हमारा ये मॉड्यूल है इसमें पहले से ही बी प्लस और बी माइनस इंडिकेट होता है। तो आपको सिंपली दोनों पर से वायर कनेक्ट करना है और बैटरी के बी प्लस और बी माइनस पे कनेक्ट कर देना और इस तरह से इसका कनेक्शन हो जाएगा। लेकिन अभी हमें इसका कनेक्शन नहीं करना, क्योंकि जो हमने दो इंड कैप बनाया था उसमें से एक इंड कैप लेना है और उस पर कुछ इस तरह से इस powerbank module को रखकर इस शेप का इसमें होल कर देना है। तो पहले मैं इसमें होल कर देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ कैसा इसमें होल करना है। तो आप देख सकते हो बिल्कुल मैंने powerbank module में जो यूएसबी है और माइक्रो यूएसबी है उसके शेप का होल कर दिया, जिससे कि हम इस powerbank module के कनेक्शन को बाहर निकाल सकें, मतलब जिससे हम इसमें यूएसबी केबल लगा सकें और चार्जिंग सॉकेट इसमें लगा सके। तो कुछ इस तरह से जैसा मैंने आपको कनेक्शन बताया था वैसे ही मैंने B plus और B minus से डायरेक्ट बैटरी में कनेक्शन कर दिया है। अब हमें इस powerbank module को इस सीट पे रखकर सुपर ग्लू से अच्छे से फिक्स कर देना है। मैं यहाँ सुपर ग्लू का यूज इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं यहाँ इसे परमानेंटली फिक्स कर रहा हूँ। आप चाहे तो ग्लू गन का भी यूज कर सकते हो।
तो यहाँ पर मैंने इस सीट को इस मॉड्यूल के साथ बिल्कुल अच्छे से फिक्स कर दिया है। अब हमें इन सारे कनेक्शन को जो हमने पीवीसी पाइप लिया था उसके अंदर फिट कर देना है। तो यहाँ पर मैंने पहले से ही एक इंड कैप इसके पीछे फिक्स कर दिया था। अब जो हमने सर्किट तैयार किया उसको इस तरह से इस बैटरी को इसमें डाल देना है और बैटरी इधर उधर ना हो क्योंकि इसमें थोड़ा सा वो लूज है, इसलिए हम यहाँ पर सुपर ग्लू थोड़ा सा डाल रहे हैं ताकि बैटरी भी फिक्स हो जाए। तो बैटरी फिक्स हो चुका है। तो अब हम इस मॉड्यूल को भी इस होल से अंदर कर देना है और जैसे पीछे वाले सीट को हमने सुपर ग्लू से फिक्स किया था वैसे इसको भी सुपर ग्लू से फिक्स कर देना है। तो मैं फटाफट इसको भी फिक्स कर देता हूँ, फिर हम इसकी टेस्टिंग देखेंगे। तो दोस्त यहाँ मैंने बिल्कुल अच्छे से इसको सुपर ग्लू से फिक्स कर दिया। अब मैं इसे थोड़ा सैंड पेपर से रब करके फिनिश कर देता हूँ। तो यहाँ मैंने बिल्कुल अच्छे से इसको फिनिश कर दिया है। तो आपको ये देखने में कैसा लग रहा है कमेंट में ज़रूर बताना और वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दे। तो चलिए अब हम इसकी टेस्टिंग देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको चार्ज करने के लिए एक चार्जर को बोर्ड से कनेक्ट कर दिया। अब मैं इसके माइक्रो यूएसबी को जैसे ही इसमें लगाता हूँ तो आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक रेड इंडिकेटर ब्लिंक करता हुआ दिखाई देगा, मतलब ये चार्ज हो रहा है। जब ये फुल चार्ज हो जाता है तो जो रेड इंडिकेटर ब्लिंक कर रहा है वो डायरेक्ट रेड जलने लगता है। मैं फिर से इसको निकाल कर लगाकर आपको दिखाता हूँ तो आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से ये चार्ज हो रहा है। तो भाई ये तो बिल्कुल अच्छे से चार्ज हो रहा है, लेकिन इससे हमारा फ़ोन चार्ज होता है या नहीं ये भी हम टेस्ट कर ही लेते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने एक यूएसबी केबल ले लिया। अब मैं इसे powerbank के साथ कनेक्ट कर देता हूँ और अब हम इसे अपने फ़ोन को चार्ज करके देखते हैं कि ये चार्ज कर पाता है या नहीं। तो जैसे मैं यूएसबी केबल को अपने फ़ोन से कनेक्ट करता हूँ तो आप देख सकते हैं चार्जिंग स्टार्ट हो चुका है और आप यहाँ चार्जिंग इंडिकेटर भी इसका देख सकते हो। लेकिन इसमें एक ये प्रॉब्लम है कि यह सिर्फ 1.3 एम्पियर का चार्जर है, मतलब ये आपके फ़ोन को ज़्यादा सुपर फास्ट चार्ज नहीं कर पाएगा। सुपर फास्ट बोल रहा हूँ मतलब ज़्यादा फास्ट नहीं कर पाएगा। जैसे अब नॉर्मल चार्जर आते हैं वो 2.5 एम्पियर के होते हैं, लेकिन ये स्लोली ही चार्ज करता है। अगर आप इसे एक बार अच्छे से चार्ज कर लेते हो तो इसका बैटरी बैकअप भी बहुत अच्छा होता है और ये मैंने टेस्ट करके देखा है। इमरजेंसी में आप इसका यूज कर सकते हो और कहीं पे भी ले जा सकते हो। तो दोस्त आपको ये छोटा सा powerbank कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना और वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दे। और आगे भी आप इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके जाना ताकि आगे भी आप ऐसे वीडियो देख सको। तो वीडियो देखने के लिए thank you.
Baby, this is do or die. Feel it in my veins tonight. Emotional suicide. You know it's an eye for eye. I didn't wanna walk, didn't wanna walk the plank.